हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC MTS का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसकी जो है आंसर की आपकी आ चुकी है। आंसर की के बाद कैंडिडेट का यही सवाल रहता है कि कट ऑफ क्या जाएगी, कट ऑफ हाई जाएगी या लो जाएगी, यूआर की कितनी जाएगी, ओबीसी की कितनी, एससी एसटी की कितनी जाएगी। तो इस वीडियो में मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आप सारी चीज़ें समझ जाएंगे कि कट ऑफ आपकी कितनी जाएगी और आपके कितने मार्क्स हैं। कमेंट बॉक्स में आप वीडियो को देखने के बाद बता दीजिएगा। सबसे बड़ी जो चीज़ है इस एग्ज़ाम के अंदर वो एग्ज़ाम लेवल है। एग्ज़ाम जो लेवल रहा है आपका इजी रहा है या फिर आपका मॉडरेट रहा है। अब देखिए, दो तरीके के कैंडिडेट होते हैं, मैं आपको समझाता हूँ पहले, उसके बाद मैं आपको कट ऑफ बताऊँगा। दो तरीके के आपके कैंडिडेट होते हैं। जिस भी कैंडिडेट ने हंड्रेड के हंड्रेड अटेम्प्ट कर दिए हैं वो तो पेपर को जो है इजी बोलेगा, लेकिन बहुत से कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जो सिर्फ इस पेपर में भी पचहत्तर ही अटेम्प्ट कर पाए हैं, तो वो बोलेंगे कि ये जो एग्ज़ाम है मॉडरेट था, हमारी शिफ्ट इजी थी, हमारी शिफ्ट मॉडरेट थी। कोई भी अपनी शिफ्ट को इजी नहीं बताता है। बहुत कम कैंडिडेट होते हैं जो एनालाइज कर पाते हैं कि अपनी शिफ्ट को कि हमारी शिफ्ट इजी थी या फिर हमारी शिफ्ट मॉडरेट थी, वरना सभी अपनी शिफ्ट को मॉडरेट या टफ ही बताते हैं। तो उससे कोई भी कंक्लूजन नहीं निकलता कि जो एग्ज़ाम लेवल था वो मॉडरेट था या टफ था या क्या था। ये सब ये तभी पता चल पाएगा जब SSC MTS का रिज़ल्ट जो है अनाउंस करेगी और उसके अंदर आपके नॉर्मलाइजेशन में शिफ्ट वाइज कितना अंतर आएगा, उसी के बेस पे आपको पता चल पाएगा कि कौन सी शिफ्ट आपकी मुश्किल थी, कौन सी शिफ्ट आपकी इजी थी। क्योंकि कैंडिडेट के रिव्यू से मैंने भी जो रिव्यू लिए हैं, उन्होंने जो कैंडिडेट थे कुछ ने तो बहुत इजी बोला है, बोला है कि इससे आसान पेपर कभी आया ही नहीं है पहले, क्योंकि उन्होंने हंड्रेड अटेम्प्ट किए हैं। कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने 85 तक अटेम्प्ट किए हैं, वो कह रहे हैं कि ना ही ज़्यादा इजी था और ना ही ज़्यादा टफ था, यानी कि बीच में था, मॉडरेट था, कुछ ने ऐसा कहा। तो इस बेस पर जो फाइनल आपकी कट ऑफ है क्या रह सकती है, मैं इसके अंदर शिफ्ट एनालाइज नहीं करूंगा, आपको नॉर्मलाइजेशन के बारे में कुछ नहीं बताऊंगा, नॉर्मलाइजेशन के बारे में नहीं बताऊंगा, एनालाइज शिफ्ट के बारे में नहीं बताऊंगा। मैं इसके अंदर सिर्फ आपको कट ऑफ बताऊंगा, स्टेट वाइज कट ऑफ बताऊंगा और आप मैं सिर्फ यूआर की कट ऑफ बताऊंगा। यूआर की कट ऑफ मैं आपको बताऊंगा, ओबीसी की कट ऑफ और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ के लिए आप उसके अंदर से माइनस तीन या फिर माइनस पाँच कर लीजिएगा और एससी।
और एसटी के लिए आप इसके अंदर माइनस सात से माइनस नौ नंबर तक कर सकते हैं। तो मैं आपको सिर्फ यूआर की कट ऑफ बताऊंगा, उससे अकॉर्डिंग आपकी जिस भी कैटेगरी में आते हैं वो अपना उस तरीके से कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो चलिए मैं आप ये जो है आपकी कट ऑफ, मैं आपको स्टेट वाइज सारी कट ऑफ बताता रहूँगा, आप अपने स्टेट का देखते रहिएगा। अगर दिल्ली की बात करता हूँ मैं, तो दिल्ली के अंदर आपके जो जो पहले लिखा हुआ है वो 18 से 25 तक है और जो सेकंड कॉलम है वो 18 से 27 तक का है, ये आप याद रखिएगा। तो जो दिल्ली के लिए कट ऑफ रहेगी 18 से 25 के लिए यूआर के लिए, ये सिर्फ कट ऑफ मैं यूआर के लिए बता रहा हूँ, जो मैंने आपको ओबीसी, एससी, एससी, डब्ल्यूएस का बताया वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो पिचासी से 90 रहेगी और 27 साल तक वालों में 82 से 87। वहीं अगर मैं बात करता हूँ उत्तराखंड की, तो 81 से 86 और 27 वाले में 82 से 87। केरला में बात करता हूँ तो 85 से 90 और 85 से 90। अगर मैं राजस्थान से बात करता हूँ तो 90 टू 95, 90 टू 95। अगर मैं कर्नाटक की बात करता हूँ तो कर्नाटक में 80, 85, 80, 85। उड़ीसा के अंदर जो है 85 टू 90, 85 टू 90। मध्य प्रदेश के अंदर 80 टू 85, 80 टू 85 और त्रिपुरा में आपका 80 टू 85, 85 टू 90। मेघालय में आप देख सकते हैं 80 टू 85, 80 टू 85। छत्तीसगढ़ में 80 टू 85, 80 टू 85। नागालैंड के अंदर सेम है जो छत्तीसगढ़ के अंदर है, नागपुर के अंदर भी सेम है आपका। और झारखंड के अंदर आपका जो है 90 टू 95 और 18 से 27 साल वालों के लिए जो है 80 से 85। असम के अंदर जो है 80 से पिचासी, 80 से पिचासी, यानी कि ज़्यादातर जो कट ऑफ हैं वो 80 से पिचासी ही रहेंगी यूआर के लिए। 80 से पिचासी के बीच में ज़्यादा तादाद हैं। कुछ स्टेट के अंदर जो है 90 प्लस भी कट ऑफ जा सकती है, क्योंकि वहाँ की वैकेंसी काफ़ी कम है और कैंडिडेट ने जो किया होगा फिलिंग वहाँ से ज़्यादा हो गई होगी, तो कट ऑफ वहाँ की ज़्यादा जा सकती है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ लास्ट में दमन दीव एंड गोवा की, तो 80 टू 85, यानी कि आप इसके अंदर ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मैक्सिमम आपकी कट ऑफ है यूआर के लिए वो आपका 80 टू 85 प्लस ही रहने वाली है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ ओबीसी की, तो ओबीसी में आप, मैंने आपको पहले ही बताया 3 से 5 नंबर कम कर लीजिए तो आप आ जाएंगे 75 से 80 पर।
ई डब्ल्यू एस का ओ बी सी के बराबर ही रहता है, कभी कभी तो इन तीनों का ही बराबर चला चला जाता है कट ऑफ। अगर मैं बात करता हूँ एस सी की या फिर एस टी की, तो ओ बी सी के ई डब्ल्यू एस के बाद पाँच नंबर और कम कर लीजिए तो ये आ जाएंगे आपके सत्तर पर और ये आपके आ जाएंगे सिक्सटी फाइव पर। तो इस प्रकार आपकी जो है कट ऑफ रहने वाली है। ये आपकी कट ऑफ लास्ट तक, अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो लास्ट तक आप फाइनल पोस्ट ले सकते हैं, लेकिन अगर इससे कम आपके नंबर हैं तो आप फाइनल पोस्ट में थोड़ा सा पीछे रह जाएंगे। अगर नॉर्मलाइजेशन में आपको अच्छा मार्क्स मिलता है और आप इससे पार निकल जाते हैं तो आपके सिलेक्शन के जो चांस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूं कि आपके सारे डाउट और कट ऑफ मैंने आपको बता दी है, आप अच्छे से समझ गए होंगे कि किस तरीके से एग्ज़ाम का लेवल था। अगर मैं एग्ज़ाम के लेवल की बात करता हूं तो एग्ज़ाम का जो लेवल था आपका ईजी टू मॉडरेट ही था, यानी कि उन्होंने मैथ के सेक्शन को इजी रखा था। मैं सेक्शन वाइज आपको बता देता हूँ, मैथ के सेक्शन को इजी रखा था, रीजनिंग के सेक्शन को इजी रखा था। अगर उन्होंने जीके के सेक्शन को इजी रखा तो उन्होंने फिर इंग्लिश के सेक्शन को थोड़ा सा मॉडरेट कर दिया। लेकिन मैथ के अंदर भी 25 के 25 सवाल इजी नहीं थे, 3 से 4 सवाल अच्छे थे। रीजनिंग के अंदर पजल आए थे 3 से 4, तो एसएससी वाले जो कैंडिडेट होते हैं उनको पजल में दिक्कत होती है। तो इस प्रकार से अगर ओवरऑल देखा जाए तो 75 नंबर का जो पेपर था वो इजी था और 25 सवाल जो थे वो थोड़ा सा मॉडरेट थे पूरे एग्ज़ाम के अंदर। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।